Namaskar Doston, लोकसभा चुनाव का आखिरी चरण आते आते प्रधानमंत्री narendra modi की घबराहट कुछ ज्यादा ही बढ़ गई है। ऊपर से गर्मी भी बहुत ज्यादा है, शायद गर्मी भी अब मोदी जी के सिर पर चढ़ गई है, इसीलिए उल जुलूल बातें भी करने लगे हैं। दोस्तों, प्रधानमंत्री narendra modi का अगर ये बयान आप सुनेंगे तो सच में आप भी यही सोचेंगे कि गर्मी मोदी जी के सिर पर चढ़ गई है। मोदी जी कह रहे हैं कि mahatama gandhi के ऊपर फिल्म रिलीज होने से पहले कोई mahatma gandhi को दुनिया में जानता तक नहीं था। सुनिए क्या कह रहे हैं narendra modi।
कोई नहीं जानता, माफ करना मुझे। पहली बार जब गांधी फिल्म बनी तब दुनिया में क्यूरियोसिटी हुई, अच्छा ये क्या कौन है, हमने नहीं किया जी।
दोस्तों, ये बात प्रधानमंत्री मोदी ने एबीपी न्यूज के एक इंटरव्यू में कही और जब ये बात मोदी जी बोल रहे थे तब पत्रकारों की शक्ल देखने वाली थी। वो भी सोच रहे होंगे कि भाई आखिर ये पीएम मोदी को हो क्या गया है, कैसी उल जुलूल बातें कर रहे हैं, बहकी बहकी बातें कर रहे हैं। जिस mahatma gandhi को दक्षिण अफ्रीका के पूर्व राष्ट्रपति नेल्सन मंडेला अपना गुरु मानते थे, नेल्सन मंडेला से लेकर के मार्टिन लूथर किंग तक गांधी के मुरीद हुआ करते थे, वो mahatma gandhi जिसके भारत छोड़ो आंदोलन ने अंग्रेजों को देश छोड़ने के लिए मजबूर कर दिया, वो mahatma gandhi जिनकी तस्वीर 1969 से भारत की करेंसी पर, भारत के नोट्स पर छपती आ रही है, आज मोदी जी कह रहे हैं कि उस mahatma gandhi की पॉपुलैरिटी सिर्फ एक फिल्म की वजह से आई है। दोस्तों, जिस फिल्म की मोदी जी बात कर रहे हैं वो फिल्म 1982 में रिलीज हुई थी, लेकिन mahatma gandhi जी द्वारा शुरू किया गया सिविल राइट्स आंदोलन कुल 4 महाद्वीपों और 12 देशों तक फैला हुआ था, जो कि कई साल पहले ही फैल चुका था इस फिल्म के आने से। अफ्रीका जैसे कई देशों ने गांधी के आदर्शों पर आंदोलन चलाया और आजादी भी हासिल की। गांधी जी शहीद हुए तो दुनिया भर के कई प्रसिद्ध लोगों ने श्रद्धांजलि भेजी। महान वैज्ञानिक Einstein, George Bernard Shaw, Churchill, दक्षिण अफ्रीका से field marshal Jan Smuts, king George system जैसे कई लोगों ने भावुक संदेश भेजे थे जो कि आज भी याद किए जाते हैं। दोस्तों, mahatma gandhi भारत के एकमात्र ऐसे नेता थे जिनके नाम पर दुनिया भर में सड़कें बनी हुई हैं। वो अमेरिका कभी नहीं गए, लेकिन वहां पर गांधी जी की हजारों प्रतिमाएं लगी हुई हैं और तो और कई संगठन भी उनके नाम से आज भी चलाए जाते हैं। भारत सहित 84 देशों में उनकी मूर्तियां लगी हुई हैं। पाकिस्तान, चीन से लेकर छोटे मोटे और बड़े बड़े देशों तक में बापू की मूर्तियां लगी हुई हैं। उनको बापू कहा जाता है। उनके जन्म दिवस पर पूरी दुनिया अहिंसा दिवस मनाती है। अनेक देश उनके नाम के डाक टिकट जारी कर चुके हैं। भारत की गली गली में गांधी जी से जुड़े हुए लोक गीत गाए जाते हैं, शादियों में मंगल गीत गाए जाते हैं। दोस्तों, खुद अंग्रेजी अधिकारियों ने ब्रिटिश सरकार को रिपोर्ट भेजी थी कि भारत के गांव-गांव में लोगों को लगता है कि गांधी कोई अवतार हैं जो उन्हें आजादी दिलाने आए हैं। और आज देश के प्रधानमंत्री होते हुए narendra modi ये कह रहे हैं कि ये सब कुछ तब हुआ जब 1982 में उन पर एक फिल्म बनाई गई। दोस्तों, मोदी जी का ये बेतुका ज्ञान जनता के दिमाग से ऊपर से पार होकर निकल गया है। लोग इस पर अपनी राय लिख रहे हैं, कई तरीके की बातें कही जा रही हैं, आपको भी देखना चाहिए। ये देखिए, श्रीनिवास बीवी ने मोदी जी की वीडियो को शेयर करके लिखा है कि गलगोटिया यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हैं। रणविजय सिंह कह रहे हैं कि कोई नहीं जानता था Mahatama Gandhi को, गांधी फिल्म से लोगों को पता चला कि Mahatama Gandhi कौन है। आ, लोग कैसी कैसी बातें करते हैं, हंसी आती है जी। एक पेज ने लिखा है कि कोई इतना ज्ञानी कैसे हो सकता है, इनके हिसाब से 2014 से पहले कोई Mahatama Gandhi को जानता ही नहीं था। क्या मोदी ने खुद को छोड़कर पूरी दुनिया को मूर्ख समझ रखा है? कभी ढंग से पढ़ाई की होती तो पता चलता कि Mahatama Gandhi किस मजबूती का नाम है। खैर, मीडिया वाले तो खामोशी से मुजरा करते रहे, ना कोई क्रॉस सवाल पूछा ना किसी ने टोका, बस बैल के जैसे सर हिलाते रहे। पीयूष बबेले लिखते हैं कि इनका कुछ नहीं हो सकता, ये लाल बुझक्कड़ से भी ज्यादा ज्ञानी है। Mahatama Gandhi जी की ख्याति फिल्म से नहीं, उनके संघर्ष से फैली है। टॉल्स्टॉय ने गांधी के अफ्रीका संघर्ष की तुलना ईसा मसीह से कर दी थी और रोमियो रोला ने उन्हें कृष्ण का अवतार भी कह दिया। दोस्तों, Mahatama Gandhi को महान बनाने के लिए किसी पीआर एजेंसी को हायर करने की जरूरत नहीं पड़ी थी। उस दौरान हर एक देश में गांधी का नाम आज तक मौजूद है। तब से लेकर आज तक गांधी को जाना जाता है। गांधी जी की मौत पर सम्मान में संयुक्त राष्ट्र ने अपना झंडा आधा झुका दिया था, लेकिन मोदी की माने तो गांधी जी को कोई जानता ही नहीं था। यहाँ खुद मोदी जी पर फिल्म बन गई, सीरियल बन गए, हर जगह उनके फोटो चिपका दिए गए, फिर भी दुनिया भारत को गांधी के नाम से ही पहचानती है, गांधी के नाम से ही जानती है। मोदी जी भले ही खुद को विश्व गुरु कहते हो, गोदी मीडिया उनकी हाँ में हाँ मिलाती हो, लेकिन इस विश्व गुरु को भी विदेशों में जाकर गांधी जी की प्रतिमा के सामने ही माथा टेकना पड़ता है। अब आप खुद सोच सकते हैं कि असली विश्व गुरु आखिर है कौन। आपको क्या लगता है? अपनी राय कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। नमस्कार।